और ये तुम्हारी एक पुरानी उसमें भी मैच हो जाएगी, कोटा की ही है। जब कोटा में क्लास इलेवेंथ में गया मैं, <clears throat> तो पहला पहला जहां पर घर लिया था उसका थोड़ा सा आपको डायग्राम समझना पड़ेगा, प्लॉट समझना पड़ेगा कि वो घर कैसा था नक्शे में, फिर आप मेरी बातों को सीधा सीधा रिलेट कर पाएंगे। ठीक है। हाँ, यहां पर मकान मालिक खुद रहता था, ग्राउंड फ्लोर की ही बात है, तब तक फर्स्ट फ्लोर उन्होंने बनाया नहीं था। पीछे एक कमरा यहां था, बीच में एक बाथरूम, एक वॉशरूम और एक कमरा ये। इसकी गेट यहां पर, एक यहां पर, इसका एक यहां पर और यहां पर। This is my room. समझते जाना आराम आराम से प्लीज, ये समझाना जरूरी है। यहां पर फिर मेन एंट्रेंस आ जाती है, ये मेन गेट था, ठीक है। यहां पर मकान मालिक का घर खुद, और ये दूसरा कमरा, ये एक बाथरूम था और एक वॉशरूम था, आप समझ गए होंगे, ठीक है। हाँ, इसमें मैं, ये थोड़ा कमरा छोटा था तो मेरे पास ये सिंगल था। इस रूम में दो और लोग रहते थे, दोनों भाई थे, वो जेई की ही प्रिपरेशन कर रहे थे, ठीक है भाई। अब शुरू शुरू में वहां जाके जब एक डेढ़ महीना बीत बीत गया तो फिर एक ट्रेंड समझ में आया कि भैया रात को जगकर आप पढ़ सकते हैं, और अपने जो है वो रात को जगने वाले लोगों में से थे, सुबह जल्दी उठकर हमसे पढ़ाई नहीं होती। ये वाले जो दोनों भाई थे ये सुबह जल्दी उठकर नहा धोकर पढ़ने वाले छात्र थे। अपने रात को दो तीन चार जितने भी बजे तक ठीक है, सुबह फिर थोड़ा लेट उठेंगे क्योंकि क्लासेस शाम को होती थी, ठीक है भाई। अब भैया पढ़ रहे थे, ध्यान सुनना, यस this is serious, और <laughs> हालत खराब होने वाली है, ठीक है। तो अगर किसी को डर वर लगता है इन सब स्टोरीज से तो प्लीज ना सुने, ठीक है, because ये वापस फिर हमारे दिमाग में एक वैक्यूम क्रिएट कर देती है, बार बार ध्यान वहां जाता है, तो ऐसी बातें सुनने की कोई जरूरत है नहीं। बट अगर आपको हाँ सर <laughs> मजे आ रहे हैं, हमें ये जानना है, तो फिर सुन सकते हैं। तो क्या हुआ, रात को फिर वही पढ़ना स्टार्ट किया, लेट तक दो तीन आराम से बज जाते थे। आपने बचपन में सुना होगा कि भूत बारह बजे आते हैं, वो पुराना हो गया। आजकल जो लेटेस्ट टाइम चल रहा है मार्केट में, that is भूत बारह बजे नहीं आते हैं जी, वो प्राइमरली एक्टिवेट होते हैं तीन से लेके साढ़े तीन बजे के बीच में। बारह बजे वाला गया, वो बहुत पुराना है, जब हम बहुत छोटे हुआ करते थे। आजकल सर तीन से लेके साढ़े तीन बजे के बीच। अब ध्यान सुनना, थोड़ा सा और प्लॉट समझा दूं। यस, यहीं पर ही टेबल लगा होता था, यहां पर चेयर, पढ़ रहा हूं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हाँ, अचानक तीन बज के पांच दस मिनट पर बाथरूम में बाल्टी भरने की आवाज आती है, पानी से बाल्टी भरने की आवाज आती है। और बाल्टी जब आप थोड़ा सा रिलेट कर पाओगे, जब आप बकेट में पानी डालते हो तो वो शुरू शुरू में बहुत तेज आवाज करती है, जैसे जैसे पानी भरता जाता है फिर उसकी आवाज कम हो जाती है। तो भैया बहुत तेज आवाज आई, मुझे लगा कि शायद वो सामने वाले कमरे वाले होंगे, और फिर एक डाउट किया था कि भैया पानी का रात को क्या कर रहा है, चलो जाके देखते हैं। बाथरूम में गया, ना ही वहां पर टैप चल रहा था, ना ही वहां पे बाल्टी भरी जा रही थी, खाली थी। मैंने कहा यार ये गजब है, पर आवाज अभी भी आ रही है।
ये सही है। तो थोड़ा सा ऐसे अजीब लगा, डर वर तो नहीं लगा, थोड़ा अजीब लगा। यही सेम सिनेरियो अगले दिन फिर हुआ, यही सेम सिनेरियो अगले दिन तीन सवा तीन बजे के आसपास वो वापस बाल्टी भरने की आवाज आई। मैंने कहा यार ये कौन है जो रात को तीन बजे बाल्टी भर रहा है, दिन में भरो ना भाई, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो फिर हुआ ये, फिर मैं बाथरूम में गया, मुझे कोई नहीं दिखा, इधर उधर देखा, कुछ नहीं मिला। ये बात फिर मैंने इन दोनों लड़कों को बताई। मैं कहा भैया ऐसा है कि तुम लोग जल्दी सो जाते हो, अलग बात है, पहले इस समस्या का समाधान करें कि ये तीन बजे रात को कौन बाल्टी भर रहा है। अच्छा एक और मजे की बात, जिस दिन मुझे रात को बाल्टी भरती हुई सुनाई देती थी, उस दिन सुबह जब ये लोग उठते थे बाथरूम में हम तीनों की बाल्टियां भरी हुई मिलती थी। सच बोल रहा हूं, मजाक नहीं कर रहा हूं। हम, मैं तो सुबह बहुत लेट उठता था, उससे पहले ये लोग उठते थे, तो ये बोलते थे कि हाँ भैया हमें जो है वो बाल्टी पूरी की पूरी भरी हुई दिखाई दे रही है, वहां भरी हुई मिल रही है, उसको ये नहीं भरते थे, ऑलरेडी भरी हुई है। मैंने कहा यार ये तो जोरदार है। फिर डिस्कशन हुआ आपस में, इसने इन्होंने बोला कि चलो आज आज हम भी जग लेंगे तीन बजे। फिर तीन बजे अगली रात को फिर बाल्टी भरने की आवाज आई, बाथरूम में गए, कोई नहीं था, सो गए अपने अपने पे जाके, ठीक है, अपने अपने कमरों में जाके सो गए। ये बात हमने डिस्कशन की। फिर अगले दिन मकान मालिक से, मकान मालिक में एक बूढ़े इंसान थे, अंकल, एक आंटी, उनके बेटा और उनकी बहू रहती थी बस, ठीक है, बच्चा बहुत छोटा था। तो अब ये बात उनसे डिस्कस की क्योंकि उनका भी बाथरूम यहीं कहीं था। मैंने कहा ऐसा तो नहीं है कहीं आप रात को तीन बजे बाल्टी भरते हो? तो उन्होंने बोला हाँ हाँ, बोले अपने ससुर जी को बोलते हुए कि हाँ वो पापा भरते हैं रात को तीन बजे बाल्टी। मैं कहा रात को तीन बजे क्यों भरते हैं? बोले उनकी पुरानी आदत है। मैंने कहा अच्छा। फिर मैंने कहा वो तीन बजे बाल्टी भर के करते क्या? बोले वो उनका ऐसा रहता है कि पानी आने वाला है या फिर टंकी में सुबह पानी आएगा तो उससे पहले पानी निकाल लेते हैं जितना हो सके, ताकि वो टंकी वापस से भर जाए, पूरा पानी प्रॉपरली यूटिलाइज हो, इसलिए वो रात को उठते हैं तो तीन बजे बाल्टी भर लेते हैं। फिर मैंने कहा हमारी बाल्टियां कौन भर जाता है? बोले कि वो तो मैं भरती हूँ आके, वहां से पानी इकट्ठा करके। मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा बहुत सही। मैं कहा फिर बताया उनको कि हम तो डर गए थे, रात को तीन तीन बजे बाल्टियां भरी जा रही हैं, समझ नहीं आ रहा है। ठीक है भाई, ये कहानी का एंड हो गया। चले गए, फिर एक दो दस पंद्रह दिन बीते, फिर बारी आई किराया देने की। ध्यान सुनिएगा प्लीज, अब थोड़ा थोड़ा डर लगेगा। बारी आए किराया देने की, मैं घर में गया, मेरी इच्छा थी उस आदमी को देखने की जो तीन बजे बाल्टी भर के उठने के, मतलब रात को तीन बजे उठकर बाल्टी भरते हैं। मैंने कहा देखो एक बार। तो मैं जब वो उन दीदी को किराया दे रहा था, मैंने बोला अंकल कहाँ है? बोले अंकल की तो डेथ हुए हुए ढाई साल हो गए। मैंने कहा है?
सही सही बताओ, आप ऐसे मत बोलो, मुझे डर लगता है, आप क्या बोल रहे हो? बोले हाँ उनकी डेथ हुए ढाई साल हो चुके हैं। मैंने कहा आप अभी कल परसों तो मुझे बोल रही थी कि बाल्टी अंकल आके भरते हैं। बोले हाँ वो बाल्टी भरने आते हैं। मैंने कहा अब आप डरा रहे हो। बोले नहीं वो सही है, सच में वो बाल्टी भरने, मतलब उनका जो भी था वो भूत या जो भी उनकी आत्मा थी वो उस घर में थी, और वो रात को तीन बजे कुछ ड्यूरेशन के लिए, कुछ पंद्रह बीस दिनों के लिए तीन बजे आके बाल्टी भर रही है भैया। मैंने कहा बहुत बढ़िया। और सच में वहां पे सामने दीवार पे फोटो भी लगी हुई थी, अंदर जाके उनके ड्राइंग रूम में ध्यान से देखो तो एक जगह लटकी हुई है फोटो, दादी जी हैं, दादाजी गायब हैं। ये बात फिर उनसे डिस्कस की दोनों लड़कों से। मैंने कहा कितनी देर और रुकोगे इस घर में? बोले कि कुछ नहीं, हम तो रुक जाएंगे, हम तो दो भाई हैं, तू बता। मैं कहा भैया आज आज रात रुकूंगा सिर्फ मैं, और अपना सारा सामान लेके तुम्हारे पास शिफ्ट हो रहा हूं, रात को सोएंगे नहीं, सुबह उठ के सोएंगे, ठीक है, क्योंकि इट इज ऑलरेडी ट्रू कि वो यहीं पे रहते हैं और यहीं पे घूम रहे हैं, आजकल बाल्टियां भर रहे हैं, तो अपनी बाल्टी उनके हाथ ना आ जाए, कहीं भर ना दे। बस वो दिन था, और उसके बाद में तुरंत अगले ही दिन खाली, ठीक है। तो अब तुम भैया इससे खुद अंदाजा लगा दो, जितना मैंने देखा सारा तुम्हें बताया। अब होते हैं कि नहीं होते हैं, कहां दिखते हैं, दिखे नहीं हमें, एहसास हुआ, और एहसास भी बहुत दिनों बाद में हुआ, समझ पा रहे हो, ठीक है। हाँ, फिर उसके बाद में भैया हनुमान चालीसा चौबीस घंटे, घर में जाने की हिम्मत नहीं हो रही, कैसे जाएं, क्या करेंगे घर में जाके। मैंने कहा भैया तुरंत बदलते हैं घर, और फिर शिफ्ट कर लिया फटाफट, समझ में आया। तो आप लोग भी बच के रहिएगा प्लीज।